आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे HDFC bank के Q2 के रिजल्ट के बारे में। HDFC bank के Q2 के रिजल्ट्स आ गए हैं, कैसे आए हैं रिजल्ट उसी के बारे में बात करेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो करना है लाइक, चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो कर लीजिए सब्सक्राइब, फ्री है, लाइक कर दिया चीज़ें, मोटिवेशन मिलता है और अच्छे वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। उसी के साथ साथ बता दूं, आज मैं साढ़े चार से पाँच के बीच में एक लाइव करूंगा जिसमें मैं डिटेल में HDFC bank के रिजल्ट के बारे में चर्चा करूंगा, एक एक पॉइंट फंडामेंटली और टेक्निकल चार्ट पैटर्न को भी हम देखेंगे। तो अगर उसमें ज्वाइन होना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि जैसे मैं लाइव हूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो शुरू करते हैं HDFC bank के Q2 के रिजल्ट एनालिसिस। बात करें HDFC bank की तो उससे पहले बता दूं, Money Front हमारे वीडियो के स्पॉन्सर है। इनके थ्रू आप अनलिस्टेड शेयर्स भी बाय कर सकते हो, कॉर्पोरेट एफडीज में भी पैसा लगा सकते हो, काफ़ी कुछ कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो के एंड तक बने रहिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा। बात करें तो ये है इनके स्टैंड अलोन, हम कंसोलिडेटेड रिजल्ट चेक करेंगे अगर प्रोवाइडेड है तो आई गेस प्रोवाइडेड होने चाहिए। आ, ये है इनके consolidated result, quarter on quarter basis check करेंगे क्योंकि बैंकिंग के अंदर मेजरली रिजल्ट जो होते हैं वो quarter on quarter basis check करने पर ही आपको अच्छे अंदाज़ा पड़ता हुआ देखने को मिलेगा। तो बात करें HDFC bank की तो सारे फिगर्स आपको रुपीज़ इन लैक्स में आते हुए देखने को मिलने वाले हैं। तो जो भी फिगर्स होंगे वो रुपीज़ इन लैक्स में होंगे। इनकम की बात करें तो 41 लाख का आया है, लास्ट क्वार्टर 38 लाख का था, लास्ट ईयर 38 लाख का था, तो ग्रोथ आपको दिख रही है इनकम के अंदर। एक्सपेंसेस की अगर हम बात करें तो 24 लाख, प्रोविजनिंग जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो चेक करें तो four lakh seventy one thousand का आया है, लास्ट क्वार्टर five lakh thirty six था, लास्ट ईयर 44 था। तो वाई ऑन वाई तो प्रोविजनिंग अभी भी बढ़कर आई है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रोविजनिंग आपको कम होती हुई देखने को मिल रही है। और अगर हम बात करें consolidated net profit and loss for the period की तो वो आपको आता हुआ देखने को मिला है nine lakh nine thousand six hundred and nineteen rupees in lakhs. Last quarter seventeen nine lakh का था और last quarter seven lakh ninety two thousand का था और last year seven lakh seventy thousand का था। तो प्रॉफिट बढ़ा है बैंक का, अच्छा ग्रोथ बैंक ने दिखाया है। अगर हम उम्मीद से बात करें तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो रिजल्ट अच्छे आए हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस में मैं यूजुअली चेक करता नहीं हूँ बैंक के result. Quarter on quarter basis check करें तो बैंक के रिजल्ट काफ़ी शानदार आपको आते हुए देखने को मिले हैं। प्री रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट आ चुका है, अब देखने वाली बात होगी मंडे को कैसा मूव आता है। रिजल्ट की बात करें तो अच्छे नहीं, अच्छे, ओके नहीं, काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स आपको आते हुए देखने को मिले हैं। लॉन्ग टर्म के लिए one of my favourite stock है बैंकिंग के अंदर। ज़्यादा डिटेल्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए क्योंकि शाम को आऊँगा मैं लाइव और फंडामेंटली एक एक चीज़ और डिटेल में हम चर्चा करेंगे रिजल्ट्स के बारे में और चार्ट पैटर्न के ऊपर कि मंडे को कैसा मूव आ सकता है। और Money Front के साथ अकाउंट ओपन नहीं किया, लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं।
Money Front लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। यहाँ पर आप ना ही सिर्फ Direct mutual funds regular mutual funds नहीं है जहां पर कमीशन चार्ज होता है, commission free direct mutual fund में इन्वेस्ट कर सकते हो, इंस्टा कैश म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर सकते हो, corporate FDs triple A F triple A rated corporate NPS के अंदर आप इन्वेस्ट कर सकते हो, अनलिस्टेड शेयर्स आप बाय कर सकते हो, पीएमएस सर्विस अगर आपको अवेल करनी है, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस अवेल करनी है तो वो भी अवेल कर सकते हो। फ्री है ऐप पे अकाउंट ओपनिंग, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं।
Mutual fund investments are subject to market risk. Read all scheme related documents carefully.